Hello bachho, गुड मॉर्निंग। तो बच्चों एक बार फिर से आप लोगों के सामने मैं हाजिर हूँ रामबाण सीरीज लेकर। और रामबाण सीरीज में हम लोग दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखते हैं जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट होता है बच्चों एग्जाम के दृष्टिकोण से, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना ये रामबाण सीरीज और इसमें देखते हैं कि आज हम लोग कौन-कौन से प्रश्न करने वाले हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है बच्चों कि भारत के सीमेंट उद्योग का वर्णन करें। तो आवास निर्माण एवं देश के ढांचागत क्षेत्र में सीमेंट की महत्वपूर्ण भूमिका है बच्चों, चाहे वो आवास के निर्माण की बात हो या देश का जो ढांचा, ढांचा का मतलब होता है सड़क निर्माण, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों के निर्माण, साथ ही साथ जो, अ, ये इमारतों के निर्माण, इसको बोलते हैं ढांचागत, ठीक ना। तो इन सब में सीमेंट की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। सीमेंट उद्योग के लिए चूना पत्थर, कोयला और जिप्सम की आवश्यकता होती है, ठीक है। हम्म। अब बात करते हैं भारत के सीमेंट उद्योग का, तो इसका थोड़ा विवरण देख लेते हैं। तो भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक देश है। ये आपको याद रखना है कि भारत जो है वो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक देश है। भारत में 1904 में तमिलनाडु के मद्रास में प्रथम सीमेंट उद्योग लगाया गया था, ठीक है। 1904 ईस्वी में तमिलनाडु के मद्रास में बच्चों, ठीक है। आज का ये चेन्नई है। भारत में उत्पादित सीमेंट का निर्यात इंडोनेशिया, मलेशिया, बांग्लादेश, म्यांमार इत्यादि देशों में किया जाता है। मतलब भारत में जो बनने वाले सीमेंट है ना, उसको इन देशों में बेचा जाता है। निर्यात का मतलब होता है बेचा जाना, ठीक है। सीमेंट उद्योग जो होते हैं वो अस्थायी होते हैं, इसको आप एक जगह से दूसरी जगह घुमाते नहीं रह सकते। तो सीमेंट उद्योग के अस्थायीकरण के कारण, मतलब ये एक ही जगह पे लगाया जा सकता है, वहीं पे माल तैयार होगा, ठीक। तो कच्चे माल और शक्ति के साधन, पूंजी तथा परिवहन के साधन का होना जरूरी है। मतलब कच्चा माल रहे और अस्थाई होता है ये, मतलब ये नहीं कि बार बार बंद करो खोलो, है ना बच्चे। तो कच्चा माल चाहिए, आ, मशीनें चाहिए, शक्ति के साधन चाहिए, पूंजी बहुत ज़्यादा चाहिए और परिवहन का साधन होना बहुत ज़रूरी है बच्चों। अच्छा, भारतीय सीमेंट की गुणवत्ता उत्तम होती है, अतः दक्षिण और पूर्व एशिया में, एशिया के देशों में इसकी मांग अधिक है। आज देश में 130 जो है वो बड़े कारखाने हैं तथा 332 से भी अधिक छोटे सीमेंट संयंत्र स्थापित किए जा चुके हैं बच्चों। ओके, चलो, अतः यह कहा जा सकता है कि सीमेंट उद्योग में भारत जो है वो क्या है बच्चों, आत्मनिर्भर है। अगला प्रश्न है कि प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपायों का वर्णन कीजिए। तो पहले ये जानेंगे कि प्रदूषण होता क्या है। तो वायु हो, जल हो या मिट्टी हो, तो वायु, जल, मिट्टी आदि का अवांछित द्रव्यों से दूषित होना प्रदूषण कहलाता है। मतलब कि वैसे पदार्थ जो हमें नहीं चाहिए वो आकर के जब वायु में मिल जाए, जल में मिल जाए, मिट्टी में मिल जाए, तो हम कहते हैं वायु, जल और मिट्टी प्रदूषित हो गए हैं, ठीक। जिनका सजीवों पर प्रत्यक्ष रूप से विपरीत प्रभाव पड़ता है और ऐसा होने से जो जिंदा जीव है यहाँ पर, एक उन पर एकदम सीधा सीधा विपरीत प्रभाव, मतलब कि प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है बच्चों।
प्रदूषण के विभिन्न प्रकार हैं और उसके रोकने के उपाय भी अलग-अलग हैं। सबसे पहले हम जल प्रदूषण की बात करेंगे तो नदियों, तालाबों और झीलों में गर्म जल तथा अपशिष्ट पदार्थों को गिराने से पहले उसे शोधित किया जाए। गिराने से यहाँ पर पहले जरूर लिख लेना, ठीक है बच्चे। गिराने से पहले उसे क्या किया जाए, शोधित किया जाए, उसे पहले साफ किया जाए और फिर उसे नदियों में छोड़ा जाए। मतलब उसमें जो हानिकारक पदार्थ हैं जिसके कारण जल बहुत ज़्यादा प्रदूषित होता है और जलीय जीव मरने लगते हैं, वैसे चीज़ों को पहले ही उसमें से हटा लिया जाए, फिर उसे तालाबों में, झीलों में, नदियों में छोड़ा जाए। ओके बच्चों, इससे जल प्रदूषण का खतरा थोड़ा सा कम जाएगा। और भी बहुत सारे हैं, जैसे आप उर्वरक का इस्तेमाल कम करें, कीटनाशक का इस्तेमाल कम करें, ठीक है। जो कल कारखाने हैं उससे निकलने वाले गंदे अपशिष्ट पदार्थों को डायरेक्ट नदी में प्रवाहित ना करें। मतलब बहुत सारे हैं। तो हमें केवल जल प्रदूषण के बारे में नहीं लिखना है, हमें सब के बारे में लिखना है, तो हम थोड़ा सा लिखेंगे, ठीक है। जल प्रदूषण के बारे में सिर्फ थोड़ा सा लिखेंगे। अब बात करते हैं वायु प्रदूषण का। तो कोयले के स्थान पर हम तेल का उपयोग करें, धुआं रोका जा सकता है इससे, ऐसा करने से, ठीक है बच्चे। तथा कारखाने में ऊंची चिमनियां लगाई जाए, कारखाने में ऊंची ऊंची चिमनी लगाएं और उन चिमनियों में फिल्टर लगाएं, जिससे कि जो धुआं आसमान में जा रहा है, आ, मतलब वायुमंडल में जा रहा है, तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड को पहले ही हटा लिया जाए, जिसके कारण वो धुआं उतना हानिकारक नहीं रह जाएगा जितना कि अभी, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड युक्त धुआं जो है वो होता है, ठीक है बच्चों। तो कारखानों में ऊंची ऊंची चिमनियाँ लगाई जाए, चिमनियों में फिल्टर लगाया जाए और कोयले के स्थान पर तेल का उपयोग किया जाए या बिजली का उपयोग किया जाए। ध्वनि प्रदूषण पे कैसे लगाम लगाया जाए बच्चों, तो पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया जाए। इसके अलावा लाउड स्पीकर पर रोक लगाया जाए, है ना। कारखाने एवं मोटरसाइकिल में साइलेंसर का उपयोग किया जाए, चाहे कारखाने में हो या तो मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल में तो साइलेंसर होता है, अगर साइलेंसर निकाल दो ना बच्चों किसी मोटरसाइकिल का, तो जो हीरो होंडा ऐसे सू कर करके चलता है ना, उसका साइलेंसर निकाल दो तो फिर वो करेगा फट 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 करेगा, समझे। मतलब इतना आवाज़ होता है, साइलेंसर उसकी आवाज़ को दबा देता है, ठीक है। हम्म। मिट्टी प्रदूषण, मिट्टी प्रदूषण को रोकने के लिए आ, जंगल मतलब कि आ, ये कीजिए, पेड़ लगाइए, वन रोपने और चारागाहों का उचित प्रबंध करना चाहिए, ठीक है बच्चों। मतलब कि आप क्या कीजिए, पेड़ पौधे लगाइए और चारागाह का प्रबंध कीजिए जिससे कि पशुओं को इधर उधर चरने के लिए ना छोड़ दिया जाए, ठीक है बच्चों। अतः उपर्युक्त प्रदूषण रोकने के क्या है उपाय हैं। अब आते हैं भारत में सूती वस्त्र उद्योग के वितरण का वर्णन करें। वितरण का मतलब होता है कैसे बटा हुआ है सूती वस्त्र उद्योग। तो सूती वस्त्र उद्योग के कारखाने आरंभ में कपास उत्पादक क्षेत्रों में लगाए गए, ठीक है। वितरण की बात हो रही कि कहाँ है, है ना। तो आरंभ में कहाँ था बच्चों, तो जहाँ पर कपास का उत्पादन होता था वहाँ पर आरंभ में लगाया गया। बाद में इसका विकेंद्रीकरण पूरे देश में हुआ, बाद में ये पूरे देश में लगभग अब सूती वस्त्र उद्योग है, ठीक है। सूती वस्त्र उद्योग का विवरण अगर देखते हैं तो ये है बच्चों कि सूती वस्त्र उद्योग देश का काफ़ी प्राचीन उद्योग है, जिसमें लगभग साढ़े तीन करोड़ लोग लगे हुए हैं बच्चों। हम्म, मतलब बहुत प्राचीन उद्योग है ये, हमेशा से लोग इसमें काम करते रहे हैं।
वहीं पे सूती वस्त्र उद्योग का पहला कारखाने की बात करें तो यह अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई में स्थापित किया गया था बच्चे, ठीक है। हम्म। और आप लोगों के लिए एक होमवर्क है जो कमेंट करके जवाब देना है कि पहला कारखाना जो लगाया गया था मुंबई में वो किसका था, ठीक है बच्चों। अगला जो ये है कि वर्तमान में इस उद्योग का केंद्र मुंबई, अहमदाबाद, कोलकाता, कानपुर, चेन्नई, नागपुर इत्यादि जगह पर है। मतलब कि इन जगहों पे बहुत सारे सूती वस्त्र उद्योग के फैक्ट्रीज हैं, ठीक है बच्चों, सूती वस्त्र के फैक्ट्रीज हैं। अच्छा, देश का पच्चीस प्रतिशत सूती वस्त्र जो है ना वो कहाँ तैयार होता है? मुंबई में होता है, इसीलिए उसको कॉटनोपॉलिस कहते हैं, मतलब कि कॉटन का शहर, ठीक, कॉटनोपॉलिस कहा जाता है किसको? मुंबई को। क्यों? क्योंकि देश का तकरीबन पच्चीस प्रतिशत सूती वस्त्र वहीं तैयार होता है। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में लगभग चार अरब मीटर कपड़ा तैयार किया जाता था, जो आज लगभग तिरपन अरब मीटर हो गया है बच्चों, ठीक। तो कितना ज़्यादा तरक्की किया है हम लोगों ने वो आप देख सकते हो। देश में कुल सूती वस्त्र मिलों का अस्सी प्रतिशत निजी क्षेत्र में और शेष सार्वजनिक एवं सहकारी क्षेत्र में है बच्चों। मतलब देश में जितने भी मिल है ना, तकरीबन अस्सी प्रतिशत मिलें जो है वो निजी है, किसी खास व्यक्ति का है या व्यक्तियों के समूह का है। बाकी का जो बीस प्रतिशत है या तो सरकारी है या तो अर्ध सरकारी है बच्चों। तो अतः उपर्युक्त सूती वस्त्र का विवरण है। तो ये हम लोगों ने आज तीन प्रश्न किए, तीनों प्रश्न बड़े अच्छे हैं। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियोज़ आपको कैसे, ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये प्रश्न आपको कैसे लगे। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर करके घंटी का बटन दबा लें, ठीक है बच्चों। अब बात करते हैं कि क्या ये पीडीएफ हमें मिल सकता है? सर बिल्कुल मिल सकता है जी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने वेबसाइट पर जाना है। वेबसाइट पर कैसे जाओगे, आइए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, आइए। हाँ जी बच्चों, तो आपको आना है अपने क्रोम ब्राउज़र पे और यहाँ आके सर्च करना है Sr classes. क्या लिखोगे? Sr classes, और इस तरीके से सर्च कर दोगे, ठीक है। जब आप सर्च करोगे ना तो आपको सबसे पहले आ, ये नहीं, थोड़ा सा ये करते हैं, सबसे पहले ये पेज दिखेगा। मेरे ऊपर में कुछ और भी दिख रहा था लेकिन आपको सबसे पहले यही दिखेगा, ठीक है। तो आपको इस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पहुँचोगे, ठीक है। यहाँ आने के बाद ये जो ऐसे जो चौकोर चौकोर जो इतना चौकड़ी बना हुआ है ना, यहाँ पे आपको एक न्यू अपडेट दिखेगा ये, तो न्यू अपडेट पे क्लिक कर देना है, ठीक है बच्चों। जब आप न्यू अपडेट पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पहुँच जाओगे, ठीक। और यहाँ आने के बाद आपको यहीं पे आपको रामबाण सीरीज के सारे ये मिल जाएंगे। ये रामबाण सीरीज के नाम से मैं पढ़ाता हूँ बच्चों, तो ये सारा आपको यहीं पर मिल जाएगा। अब आप कहोगे यहाँ पर तो कुछ दिख नहीं रहा है, तो देखो इसको ना हम फिर से ऊपर गए और ऊपर जाने का कोई रास्ता नहीं है, फिर भी हम इसको नीचे की तरफ खींचे खींचे तो पेज रिफ्रेश हो गया बच्चों। और जैसे ही ये पेज रिफ्रेश हुआ, अब आप देखो यहाँ पर रामबाण सीरीज देखो कितने सारे आए हुए हैं, ठीक है। ये देखो ठीक, देखो रामबाण सीरीज देख रहे हो, तो जो मतलब पिछला जो था, जो अपडेट नहीं हुआ था, वो यहाँ पे मैंने अपडेट करवा दिया है। अब आप यहाँ से आकर के सारे रामबाण सीरीज पढ़ सकते हो। ये वीडियो कॉल कौन कर रहा है भाई, ठीक। और अभी का ये वाला जो ये है पीडीएफ है, ये थोड़ी देर में अपडेट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो thank you, thanks for watching. बने रहे Sr classes के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you बच्चों।